हेलो दोस्तों, हमने कुछ Numeric Function पिछले वीडियोस में किए थे जिसमें a r equal to one minus one raise to the power r, two और इन जनरल सी, सी के प्लेस पे आप वन टू थ्री फाइव कुछ भी सब्सटीट्यूट कर सकते हो, और a raise to the power r. ये कुछ तरह के Numeric Functions हमने किए थे जिसका Generating Function हमने यहाँ पर निकाला था और सभी के Generating Function निकालने का तरीका हमने एक ही फॉलो किया जो कि इस डेफिनेशन से आ रही थी। A naught, A one, A two, A three, A four, A R की अलग अलग वैल्यूज के साथ हमारे पास कॉमन रेशो हमें मिलता गया और हमने Generating Function जनरेट कर दिया। अब इस video में हम लोग जो नया Generating Function पढ़ने वाले हैं वो है a r equal to r. तो a r equal to r को देखते हैं। अगर a r equal to r लिखूं तो इसका सिंपल सा मतलब ये है कि आर ए नॉट जो होगा वो जीरो होगा, ए वन होगा वो वन होगा, ए टू होगा वो टू होगा, A three will be three, A dot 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 A R will be r and so on. इस तरह का अगर सीक्वेंस है, अगर इस तरह का Numeric Function है मेरे पास zero one two three four and so on, तो इसका Generating Function क्या होगा? अगर इस तरह के एक्सप्रेशन है तो मुझे क्या करना पड़ेगा Generating Function निकालने के लिए? तो इस ए आर की जगह अब आने वाला है आर और यहाँ पर हो जाएगा zero plus one dot z plus two dot z square plus three dot z cube plus dot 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 plus r dot z raise to the power r plus dot dot dot. इस एक्सप्रेशन के लिए मुझे Generating Function निकालना है। अब से आगे जितने भी Generating Function हम निकालेंगे हमारा मेन फोकस इस एक्सप्रेशन पे होगा, जेड आर की कोएफिशिएंट पे। फिलहाल ए आर इक्वल टू अगर आर ले रहा हूं मैं तो ये एक्सप्रेशन आना चाहिए r z raise to the power r. मुझे और हमें ये सोचना है कि z raise to the power r से ये expression r z raise to the power r कैसे बनेगा। तो इसका एक तरीका ये हमें समझ आता है कि अगर मैं इसको डिफरेंशिएट कर दूं विथ रेस्पेक्ट टू जेड तो ये आर नीचे आ जाएगा और यहाँ पे आर माइनस वन आ जाएगा पावर में। फिर इस एक्सप्रेशन को अगर वापस से जेड से मल्टीप्लाई कर दूं तो अपने पास यहाँ पर R z raise to the power r बन जाएगा, जो मुझे चाहिए। यही अप्रोच मैं यूज करने वाला हूँ। सिंपल सी बात है, ये वाली एक्सप्रेशन को हम अच्छे से जानते हैं। यहाँ पर हमारे प्लस पास z raise to the power r है फिलहाल। अब मैं इस r को r z raise to the power r बनाने, इस z raise to the power r के साथ अगर मुझे r लाना है तो मुझे इस इक्वेशन को डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा ताकि r z raise to the power r minus one आ जाए। ठीक है, उसके बाद मैं क्या करूंगा, वापस से पूरे एक्सप्रेशन को z से मल्टीप्लाई कर दूंगा ताकि ये एक्सप्रेशन ये बन जाए। वही करस्पॉन्डिंग चेंज मुझे इस Generating Function में देखने को मिलेंगे। तो फाइनल जो Generating Function बनेगा वही हमारा इस एक्सप्रेशन का Generating Function होगा। तो आपको समझ आ रहा होगा कि मैं अभी करने क्या वाला हूँ। अभी थोड़ी देर पहले मैंने जो बोला उसी को मैं यहाँ इम्प्लीमेंट करने जा रहा हूँ। तो इस एक्सप्रेशन के बारे में हम जानते हैं, this is basic one. Okay, so मुझे डिफ्रेंशिएट करना है इसको विद रेस्पेक्ट टू z। जैसे ही डिफ्रेंशिएट करूंगा तो ऑब्वियस सी बात है पहला एक्सप्रेशन हो जाएगा zero and then it should be one जो कि यहाँ दिख रहा है, then two z, then three z square and so on to r z raise to the power r minus one plus r plus one z raise to the power r. अब आप यहाँ से एक और एक्सप्रेशन निकाल सकते हो। अगर मुझे a r equal to r plus one का Generating Function निकालना था तो वो Generating Function और कुछ नहीं यही है। ठीक है, क्योंकि z raise to the power r का कोएफिशिएंट यहाँ पे ए आर है जो कि एक Numeric Function है का आर आर्थ टर्म है r plus one. अगर a r equal to r plus one के लिए अगर आपको Generating Function ढूंढना है तो कुछ नहीं करना है, वो यही है। लेकिन अभी फिलहाल इस प्रॉब्लम के लिए मुझे ए आर प्लस वन नहीं, मुझे आर चाहिए। तो उसके लिए यहाँ पर ये चीज बताई भी जा रही है कि आर प्लस वन अगर ए आर है तो उसका Generating Function ये होगा। लेकिन मेरा मेन फोकस अभी फिलहाल a r equal to r पे है, तो मुझे z raise to the power r का जो कोएफिशिएंट है वो r चाहिए instead of r plus one. तो मुझे यहाँ दिख रहा है z raise to the power r minus one जो यहाँ से बना था उसके मल्टीप्लिकेशन में तो r आ चुका है जो मुझे r चाहिए, लेकिन यहाँ पर z raise to the power r minus one है तो इसको मुझे z raise to the power r बनाना पड़ेगा। उसके लिए मुझे इस फुल्ली एक्सप्रेशन को किससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, Z से, तो इसीलिए मैंने इसको z से मल्टीप्लाई किया। तो आप देखो जैसे ही मैंने z से मल्टीप्लाई किया यहाँ पर z raise to the power r आ गया। अब जो z raise to power r का कोएफिशिएंट है वो r है, जो कि हमारा a r है फिलहाल। तो इसका जो Generating Function होगा वो ये होगा। अगर आप ध्यान दे रहे हो तो मैंने जब डिफ्रेंशिएट किया था विद रेस्पेक्ट टू z, वो केवल यहाँ लेफ्ट हैंड साइड नहीं किया, राइट हैंड साइड भी किया, क्योंकि one upon one minus z का जो डिफ्रेंशिएशन होगा वो ये होगा one upon one minus z whole square. फिर जब z से मल्टीप्लाई किया तो इसी एक्सप्रेशन में z सिंपली मल्टीप्लाई हो गया। तो इसका मतलब जो a r equal to r अगर मैं Numeric Function लेता हूं तो उसके लिए जो Generating Function होगा वो होगा z upon one minus z whole square. तो मेरे ख्याल से आपको ये एक्सप्रेशन समझ आ गया होगा। Thank you so much. मिलते हैं फिर नेक्स्ट video में, जिसमें हम ट्राई करेंगे a r equal to r plus one के लिए निकालने के लिए, जिसका एक्सप्रेशन हम, हम ऑलरेडी निकाल चुके हैं, लेकिन इसको अनदर वे में हम इसको करेंगे।